हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Swadhin and welcome to our channel S D global biotech. So दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ये एक्चुअली Bottom clean process के ऊपर है। तो इसको बहुत गलत तरीके से इसको मार्केटिंग किया जा रहा है, स्पेशली बंगाल में। तो मुझे बहुत सारे दोस्तों ने बताया कि इसके ऊपर आप बात करो, क्योंकि बॉटम क्लीन टेक्नोलॉजी बोल के कोई कुछ कुछ लोग हैं जो गलत जानकारी दे रहा है। तो मैं ट्राई कर रहा हूँ एक सही जानकारी देने के लिए Bottom clean process कैसे सारे टेक्नोलॉजी के साथ इंटीग्रेटेड है। आ, जो अपना जो रेसवे होता है या जो नॉर्मल Pond होता है, इसमें उसमें toilet हम कैसे बनाते हैं, क्योंकि उसमें जो जितने भी स्लज है वो एक्यूमुलेट हो जाए, और Bottom clean process सारे टेक्नोलॉजी के साथ कैसे इंटीग्रेटेड है, ये सारी चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अगर हम पहले जाते हो, अगर आप आ, देखते हो जो पहला वाला जो डायग्राम है ये अपना Biofloc टेक्नोलॉजी है। ठीक है, तो लेकिन ये जो Biofloc टेक्नोलॉजी है इसमें हम Bottom clean process को बहुत अच्छी तरीके से और भी अच्छे हिसाब से हम उसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। हम लोग जो नॉर्मल जो Biofloc टैंक जो हम बनाते हैं, स्पेशली जो सीमेंट टैंक हम बनाते हैं, उस पर जो हम लोग जहाँ आप इधर हम जो सेंट्रल ड्रेनेज जो देते हैं, ठीक है, से लंबा सा हम जो पाइप इधर देते हैं, फिर इसमें छोटे छोटे बहुत होल किया हुआ रहता है, फिर जब हम लोग इसका आउटलेट खोलते तो क्या होता है, जितने भी स्लज है वो निकल जाता है। लेकिन अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, अगर आप सीमेंट टैंक बना रहे हो तो आप ये चीज कंसेप्ट आप ऐड कर सकते हो। आपका तो जो स्लज निकालने के लिए जो आपको स्लोप है उसको छोड़ के उसके नीचे और भी एक छोटा सा toilet जैसा बना देना है। तो क्या होता है कि ये जो आपको स्लज है ये जो आपके इधर नहीं रुक, रुका रहेगा, इंस्टेड ऑफ that ये पूरा आपके नीचे आ जाएगा। एक बहुत बड़ा सा एक toilet बनाना है। फिर जब आप इसको आउटलेट खोलोगे तो पूरा का पूरा स्लज निकल जाएगा। फिर ये निकालने से पहले अगर आपके पास कुछ भी वेंचुरी है या एयर लिफ्ट है, अगर आप थोड़ा पानी को रोटेट करवा देते तो सारे के सारे स्लज इस आपके toilet पे आ जाएगा। आने के बाद आप इधर से आप पूरा निकाल दो। ठीक है, तो अगर आप दिन में एक बार भी करते हो, दो बार भी करते हो, या हफ्ते में दो बार भी करते हो, तो ऑलमोस्ट आपकी जो टैंक है ये स्लज फ्री रहेगा। तो ये जो Biofloc टेक्नोलॉजी के साथ Bottom clean process को और भी अच्छे तरीके से आप इंटीग्रेट कर सकते हो, एक कंसेप्ट है दोस्तों। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात वही है कि bottom clean process with raceway. तो रेसवे के साथ bottom clean process already associated है। ठीक है, ये कोई नया टेक्नोलॉजी नहीं है। जब भी आप इस टाइप के रेसवे देखते हो, मैं सिर्फ एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे आपकी ये डी एंडेड है तो इसमें आपका क्या रहता है, इसमें आपका एरिएटर रहता है, इसमें आपका एरिएटर रहता है, कहीं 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 डी एंडेड पे आपका एक ही एरिएटर रहता है, बीच में आपका सेपरेटर रहता है। तो जहाँ पे एक जहाँ पे एक जगह पे थोड़ा आपका ढलाव कम होता है, एक जगह पे थोड़ा ज़्यादा होता है। जहाँ पे ढलाव कम होता है ना, उस एरिया पे आप क्या करते हो, एक toilet जैसा बना देते हो तो फिर जब और अगर इधर आपका ढलाव कम है तो इधर ढलाव कम है, तो डायगोनली ऑपोजिट स्ट्रक्चर सेम होता है। तो इधर इधर ऊंचा है तो इधर ऊंचा है, इधर नीचा है तो इधर नीचा है। और एरिएटर इधर डायगोनली ऑपोजिट रखा जाता है या तो मिडिल पर रखा जाता है। और जब ये पानी घूमते हैं तो जहाँ पे भी थोड़ा नीचे होता है उस पर आके आपके जितने भी स्लज होता है एक्युमुलेट होता है, फिर बाद में आउटलेट के हिसाब से आप उसको स्लज को निकाल देते हो। जो मल्टी लेयर जो जितने भी आपके रेसवे होते हैं उसमें भी एक कहीं पे कहीं पे स्ट्रक्चर वाइज कहीं पे ऊंचा होता है, कहीं पे नीचा होता है, और आपका पानी रोटेट होते रहता है। जहाँ पे जो नीचा जो जगह है उस पर जाके सारे स्लज एक्युमुलेट होता है और आप पाइप से निकाल सकते हो। तो जो Bottom clean process है ये ऑलरेडी रेसवे पे भी इंटीग्रेटेड रहता है, ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों जो थर्ड जो जो सिनेरियो है आपको जो Pond पे भी आपको जो बायो toilet दिखता है, ठीक है, ये ये आज का नहीं है, बहुत पहले से लोग बना रहे, आजकल लोग थोड़ा ज़्यादा बना रहे, ठीक है। Pond पे अगर जो मीडियम साइज Pond होता है तो उसमें बनाना ज़्यादा इजी होता है, बहुत बहुत बड़ा Pond है तो होता है तो उसमें बनाना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, बट आप बना सकते हो। जैसे सपोज आप पकड़ लो, अगर आप Pond अगर आप बना रहे हो उसको भी आप क्लोज टू रेसवे स्ट्रक्चर भी दे सकते हो। अगर आपका Pond है, ठीक है, थोड़ा लंबा ज़्यादा है तो अगर बीच में आप उसको सेपरेटर देते हो और इधर आप, आप एक बायो toilet बना देते हो, Pond toilet जैसे ऐसा है, ठीक है, और इधर आप एरिएटर चलाते हो। जब एरिएटर घूमेगा जितने भी आपके स्लज ये सब आके आप इस एरिया पे, क्योंकि आपके toilet बना रहेगा, सारे स्लज इधर से आके एक्युमुलेट हो जाएगा, ठीक है, और ये पानी रोटेट होते रहेगा। और इस जगह से, इस toilet से आप एक पाइप लगा के आप पूरा स्लज निकाल लो। नहीं तो क्या करते हैं, अगर आप क्या करते हैं कि जितने भी आपका Pond होता है उसका ऑलमोस्ट थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो जो मिडिल वाला पार्ट होता है उस Pond का, उसमें इस, इस टाइप के एक बायो toilet बनाया जाता है। फिर इसके साथ पाइप लगा के, सक्शन पंप लगा के जितने भी आपके स्लज है बाहर निकाला जाता है। तो ये Bottom clean process आप Pond के साथ इंटीग्रेट होता है, लोग करते भी है, और अगर आपको पता नहीं है तो आप इसको कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये जो Bottom clean process है, ठीक है, ये आर के साथ भी इंटीग्रेटेड रहता है, ठीक है। जितने भी स्लज होता है, जब जब पानी जब आपके बायो मेम्ब्रेन फिल्टर से जब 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 पास होता है तभी सारे फिल्टर में जितने भी स्लज है उसमें अक्यूमुलेट हो जाता है, ठीक है। तो Bottom clean process भी आर में इंटीग्रेटेड है, ये अलग से कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, ठीक है, that is a part of any of the technology, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, तो अभी आप देखते हो कि ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये मेरे बाप, मेरे पापा बोलो, उसके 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 पापा बोलो, तभी से ये जो सीमेंट टैंक में है ना, ये हाइब्रिड मांगूर बोलो तो और कोई भी टाइप की जो मछली है, ठीक है, जो आपके एयर ब्रीदर मछली है, टैंक में बहुत बहुत सालों से ये सब कल्चर होते रहता है, ठीक है। तो वो लोग क्या करते हैं कि मछली आके छोड़ दिया, ठीक है, सुबह पानी निकालो आधा टैंक, शाम को पानी पानी डालो, फिर से पानी निकालो, पानी डालो, ऐसे करके ये लोग ये ये जो कल्चर करते थे। तो that is also a desi bottom clean. मतलब आप क्या कर रहे हो कि मछली का पॉटी वगैरह जितने भी है वो सब आप क्लीन करते जा रहे हो, आप निकालते जा रहे हो। तो मतलब क्या है कि ना आपका गंदगी जमेगा, ना आपके एमोनिया बनेगा, ना आपके मछली को डिजीज होगा। तो that is also bottom clean process, ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ हवा टेक्नोलॉजी नहीं है, ठीक है। तो कि मैंने ये कर दिया तो उधर से ये हो गया, मिट्टी आपके पानी के नीचे चला गया, आपके वाटर पानी के नीचे चला गया, इससे ये हो गया, उससे वो हो गया, ये सब मिसकंसेप्ट है आपका, आपको गलत बताया जाया जा रहा है, स्पेशली पश्चिम बंगाल में ये चीज़ हो रहा है। तो ये कुछ नहीं है, ये एक जस्ट प्रोसेस है, आप कहीं भी करो, कैसे भी करो, ठीक है। अगर आप अपने पानी डेली एक्सचेंज करते जा रहे हो और आपका पानी निकाल रहे हो, पानी दे रहे हो, तो आपका फ्रेश पानी रहेगा, आप डिजॉल्व ऑक्सीजन ऐड कर रहे हो, आपके जितने भी गंदगी आप निकाल रहे हो, तो उसमें आपका एरिएशन भी कम लगेगा और आपका पानी का बर्बादी भी बहुत होगा, ठीक है। ये आपके बॉटम क्लीनिंग प्रोसेस है, ये कोई टेक्नोलॉजी नहीं है दोस्तों, और ये करना नहीं चाहिए क्योंकि हम लोगों को पानी बचाना है, पानी का बर्बादी अपने को नहीं करना है। तो अगर आप Biofloc कर रहे हो, उसके साथ बॉटम क्लीन toilet सीमेंट अगर टैंक बनाते हो, थोड़ा स्ट्रक्चर में आप चेंज कर सकते हो, उसको आप कर सकते हो, बट आपकी जो Biofloc है that is a pure technology, ठीक है, and bottom clean is just a process. तो दोनों को आप इंटीग्रेट मत करो, आई I mean mean, दोनों को इंटीग्रेट करके आप यूज करो, बट दोनों को टेक्नोलॉजी टू टेक्नोलॉजी कंपेयर मत करो। Biofloc में ही बॉटम क्लीन ऑलरेडी इंटीग्रेटेड है। तो दोस्तों बंगाल में और भी बहुत सारे लोग हैं जो बता रहे हैं कि वो मछली को घास खिला के बड़ा कर रहा है और जो घास है वो विदेश से लाया हुआ है। दोस्तों ऐसा कुछ बात नहीं है। ये इतने जितने भी जितने भी आपके वाटर वीड्स है ना, ये डकवीड्स या अजोला या उससे रिलेटेड जितने भी डकवीड्स आपको पाया जाता है, आप आपके कहीं भी, भी इंडिया में कोई भी तालाब पे चला जाओ, आप दो तीन किलोमीटर घूम के आ जाओ, आपको इंडिया के हर तालाब में ये सब चीज़ मिल जाएगा जो बहुत प्रोटीन and मिनरल रिच है, ठीक है। बट अगर आप ये जो वाटर वीड्स आप यूज़ करते हो मछली के खाने के लिए, आप मेक श्योर करो कि आप उसको लेके आके पहले उसका शोधन करो, आप उसको एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल दे के दो, दो दिन भिगो के किसको क्लीन करो, उसके बाद ही उस जितने भी डकवीड्स वगैरह है उसको आप दूसरे फ्रेश वाटर में लेके आके उसमें आप कल्चर करो। डायरेक्टली Pond वाला मत डालो, फिर उसमें फंगल इन्फेक्शन फैलेगा मछली को। और आपके जो Biofloc टैंक से जो स्लज आता है, अगर आप उस स्लज को अगर आप जो जहाँ पे डकवीड्स आप पालन कर रहे हो उसके पानी के साथ मिक्स करते हो तो फिर उसको न्यूट्रिशन उधर से मिलता है और उसमें कोई जर्म्स भी नहीं होता है क्योंकि Biofloc का पानी होता है। तो उस पानी को आप डकवीड्स उगाने के लिए आप यूज कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। ये कोई विदेशी पौधा नहीं है, अपने इंडिया में हर तालाब में इसको मिलता है आराम से।
तो वो भी एक मिस मार्केटिंग है। तो ये सब आप मत सोचो, मत सुनो, स्पेशली मैं बंगाल के लोगों के लिए बोल रहा हूँ मैं। तो Bottom clean process से लेके बहुत सारे कन्फ्यूजन है, बहुत सारे क्वेश्चन होता है कि इसमें एरिएशन चाहिए होता है कि नहीं चाहिए होता। डेफिनेटली एरिएशन चाहिए होता है, ठीक है। बट जो गिल ब्रीदर fish है उसमें तो आपको बहुत ज़्यादा चाहिए होगा। जो एयर ब्रीदिंग fish है हो सकता है कि उसमें आप थोड़ा एरिएशन के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, अगर आप वाटर क्वालिटी मेंटेन करते हो और वाटर एक्सचेंज बहुत ज़्यादा करते हो तो। और बॉटम क्लीन जो प्रोसेस जो बता रहे हैं आप लोगों को, उसमें आप वाटर का जो आपके जो लेवल है वो बहुत बहुत ज़्यादा नहीं रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि फिर डिजॉल्व ऑक्सीजन का पंगा होगा। मैक्स टू मैक्स आप ढाई फीट तीन फीट ही रख सकते हो। डेंसिटी <clears throat> आप बहुत ज़्यादा नहीं रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि मछली को डिजॉल्व ऑक्सीजन का बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है और इसमें डिजॉल्व ऑक्सीजन का प्रॉब्लम होगा। अगर आप दिन में चार बार पांच बार वाटर चेंज कर रहे हो तो प्रॉब्ली उतना डिजॉल्व ऑक्सीजन का क्रंच नहीं होगा, लेकिन अगर आप एक ही बार चेंज कर रहे हो तो डेफिनेटली डिजॉल्व ऑक्सीजन का प्रॉब्लम होगा। और Bottom clean process मैं रिकमेंड क्यों नहीं करता हूँ, क्योंकि इसमें आपको बहुत एक्सचेंज वाटर एक्सचेंज करना, करना पड़ जाए, स्पेशली जब आपके मछली बड़ा हो जाएगा प्रोडक्शन लेवल के आसपास, तभी आपको दिन में तीन बार चार बार पांच बार वाटर एक्सचेंज करना पड़ेगा, आपको घड़ी घड़ी आपको डिजॉल्व ऑक्सीजन देखना पड़ेगा, तो उसमें प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और वाटर का बहुत बर्बादी है। हम लोग Biofloc कंसेप्ट लेके आए इसीलिए क्योंकि वाटर को हम थोड़ा बचा सके और वाटर का ज़्यादा you know ground water को हम मेंटेन कर सकते हैं, उसका ज़्यादा बर्बादी ना हो, तो इसीलिए Biofloc टेक्नोलॉजी मेनली लाना है, ठीक है। और एक प्योर टेक्नोलॉजी, अगर आप टेक्नोलॉजी को नहीं समझते हो और आपको लग रहा है कि आप फेलियर हो रहे हो, मतलब आपको टेक्नोलॉजी पता नहीं है। अगर आप टेक्नोलॉजी पता नहीं है तो आप Biofloc मत करो, ठीक है। सिर्फ वाटर प्रिपरेशन कर लिया, मैंने वीडियो देख के मुझे Biofloc आ गया, ये Biofloc नहीं होता है, ठीक है। Water preparation just ten percent of biofloc, बाकी बहुत सारे चीज़ है जो Biofloc करने के लिए आपको जानना जरूरी है। अगर आपको नहीं पता है तो Biofloc मत करो। और जो आपको बंगाल में बोल रहा है कि वाटर एक्सचेंज, तो ठीक है, आप कोई भी टैंक ले लो, कोई भी मछली छोड़ो, वाटर निकालते जाओ, वाटर डालते जाओ, तो हो गया, सब कुछ हो गया, फिर Biofloc करने का क्या ज़रूरत है। और अगर आपको वो टेक्नोलॉजी बोल के बेच रहा है तो वो गलत हो रहा है, सिर्फ क्योंकि ये वाटर एक्सचेंज है, सिर्फ आपका पानी क्लीन, जो भी गंदगी हो क्लीन मार रहा है, नया पानी दे रहा है, ये कुछ टेक्नोलॉजी नहीं है। आप किसी भी टैंक में, किसी भी गड्ढे में, किसी भी टैंक में, किसी भी तालाब में अगर आप ये वाटर रोटेट एक्सचेंज कर रहे हो तो आपको गंदगी आएगा ही नहीं, तो आपका मछली ऐसे स्वस्थ रहेगा, क्योंकि आपका पानी का कितना प्रॉब्लम होगा ये आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो और ये विदाउट इलेक्ट्रिसिटी तो नहीं हो सकता, क्योंकि आपको एरिएशन चाहिए ही चाहिए। अगर आप, आप Pond में अगर आप पैडल यूज़ कर रहे हो या आपको डिफ्यूज ऑक्सीजन यूज़ कर रहे हो एरिएटर, तो आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होगा, ठीक है दोस्तों। तो आप Biofloc सीखो, और अगर आपको Biofloc पसंद नहीं है, आप दूसरा कोई टेक्नोलॉजी भी जाना है आप जाओ, बट मुझे तो Biofloc एज ऑफ नाउ बहुत प्रॉमिसिंग लग रहा है, इसलिए मुझे मैं अभी भी बोलता हूँ कि Biofloc अभी भी इंडिया में सक्सेस है। और आप जो मैंने पहला वाला स्लाइड में बताया था आपको, जो Biofloc का जो टैंक है, ठीक है, उसको थोड़ा Bottom clean process के हिसाब से थोड़ा मॉडिफाई कर लो, फिर जितने भी स्लज है पूरे जाके आपके toilet में जम जाएगा, फिर उधर से डायरेक्टली निकाल लो। अगर आप जस्ट 10 लीटर पानी निकालते हो ना, आपके पूरे स्लज निकल जाएगा। अगर आप डेली एक बार करते हो या हफ्ते में 3 दिन भी करते हो तो इट्स मोर देन एनफ, ठीक है। जय हिंद दोस्तों, थैंक यू सो मच।